Welcome my YouTube channel agribhu1. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं instruments से कुछ इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके IBPS AFO हो गया, UPPCS हो गया, TGT, PGT एवं जो भी अन्य एंट्रेंस एग्जाम हैं, इन सब में यहाँ से एक क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। ये है एल्टीमीटर जो कि हाइट मापने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट है एनरॉयड बैरोमीटर जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए यूज किया जाता है। एनेमोमीटर की बात करें दोस्तों तो ये जो है विंड स्पीड और वेलोसिटी को मोस्टली मापने के लिए उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो यह है टेंसियोमीटर जो कि सॉइल मॉइस्चर टेंशन को मापने के लिए यूज होता है। ये 0.8 बार पर इफेक्टिवली कार्य करता है। ऑक्सानोमीटर की बात करें दोस्तों, ऑक्सानोमीटर जो है ग्रोथ ऑफ प्लांट को मापने का प्रयोग किया जाता है। और नेक्स्ट है दोस्तों बैरोग्राफ जो कि कंटिन्यूअस एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए यूज किया जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट है कैस्कोग्राफ, ये भी जो है ग्रोथ ऑफ प्लांट को जो है मापने के लिए यूज किया जाता है। बात करते हैं हाइग्रोमीटर या साइक्रोमीटर की, ये मोस्टली जो है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मापने के लिए यूज किया जाता है। दोस्तों इसको याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट है दोस्तों इवापोरीमीटर जो कि यूवेपो ट्रांसपीरेशन के रेट को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर जो है रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड को मापने के लिए यूज किया जाता है। दोस्तों हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर में हमेशा जो है कंफ्यूज करने के लिए ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा दोस्तों। हाइड्रोमीटर आपका रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट है होलीग्राफ। होलीग्राफ की बात करें दोस्तों तो ये duration of bright sunshine hour को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो ये है इंफ्रारेड थर्मोमीटर जो कि कैनोपी टेम्परेचर को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है विंड वैन। विंड वैन जो है विंड डायरेक्शन को मापने के लिए यूज किया जाता है। विंड की डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में विंड जो है फ्लो हो रही है, इसको जानने के लिए विंड वैन का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों लाइसीमीटर। लाइसीमीटर जो है इवेपोट्रांसपिरेशन को मापने के लिए यूज किया जाता है। ये जो है मोस्टली जो भी ट्रांसपीरेशन होते हैं, यूएपो ट्रांसपीरेशन मतलब अर्थ और प्लांट से दोनों को जो है साथ साथ मापता है लाइसीमीटर। नेक्स्ट बात करें दोस्तों यह है लैक्टोमीटर। ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। लैक्टोमीटर जो है फैट परसेंट जो है मिल्क में जानने के लिए किया जाता है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, AFO IBPS AFO 2020 में इसको जो है पूछा गया था। क्वेश्चन है कि पेनेट्रोमीटर का क्या यूज़ है, तो ये जो है सॉइल स्ट्रेंथ को जानने के लिए यूज किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है ईरोमीटर। ईरोमीटर जो है water stress, soil moisture tension को जानने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट है इन्फिल्ट्रोमीटर जो कि इन्फिल्ट्रेशन रेट को जानने के लिए प्रयोग किया जाता है। रेन गेज की बात करें दोस्तों तो ये अमाउंट ऑफ रेनफॉल, जो रेनफॉल हो रही है उसके अमाउंट को जानने के लिए रेन गेज का उपयोग किया जाता है दोस्तों। बात करते हैं नेक्स्ट है परमियामीटर जो कि हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी को जो है मापने के लिए यूज किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है पाइक्नोमीटर, ये जो है आपका सॉइल स्पेसिफिक ग्रेविटी को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है पायर हेलियोमीटर जो कि डायरेक्ट सोलर रेडिएशन को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो यह है पायराडियोमीटर जो कि long and short wave radiation को जानने के लिए विशेषकर उपयोग किया जाता है दोस्तों। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट है आपका क्वांटम सेंसर जो कि P A R photo absorption rate को जो है जानने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों साइक्रोमीटर जो कि लीफ वाटर पोटेंशियल और रिलेटिव ह्यूमिडिटी को जानने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो यह है पोरोमीटर। पोरोमीटर जो है ट्रांसपीरेशन रेट को जानने के लिए यूज किया जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट दोस्तों, यह है पायरानोमीटर जो कि टोटल इनकमिंग सोलर रेडिएशन जो भी आ रहा है अर्थ पर उसको जानने के लिए पायरानोमीटर का यूज किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है थर्मोग्राफ, ये जो है कंटिन्यूअस मेजरिंग करता है टेम्परेचर का, थर्मोग्राफ इसका विशेष उपयोग होता है दोस्तों। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो यह है स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, ये वेवलेंथ ऑफ लाइट को जो है मापने के लिए यूज किया जाता है। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर से दोस्तों जिसे हम इसमें को जो है विशेषकर माइक्रो न्यूट्रिएंट जब एनालिसिस करते हैं लैब में तो जो है हम स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का उपयोग करते हैं, विशेषकर फास्फोरस और फास्फोरस और सल्फर के केस में इसका विशेषकर उपयोग किया जाता है। एटमॉस्फेयर की बात करें दोस्तों, एटमोमीटर की, सॉरी एटमोमीटर की दोस्तों, तो ये जो है लीफ टेम्परेचर को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों ड्रोसोमीटर, ये बहुत ही नया है दोस्तों, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। जो है ये पिछली बार कैटेट के जो है एंट्रेंस एग्जाम में भी पूछा गया था, ड्रोसोमीटर किस लिए यूज किया जाता है, तो ये ड्यू के लिए, ओस जो पानी की बूंदें होती हैं ओस टाइप का, उसको यूज कर, मापने के लिए किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो ये है कैम्बल स्ट्रॉक रिकॉर्डर जो कि सनशाइन ड्यूरेशन को मापने के लिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching this video.